Hello my dear friends and scholars, welcome back to all of you once again to your own channel Aanand The Law Concept ATLC. Friends, आज हम लोग एक और महत्वपूर्ण चैप्टर Crpc का, जी हाँ, chapter number 28, submission of death sentence for the confirmation, मृत्यु दंडादेशों की पुष्टि के लिए प्रस्तुत किए जाना, ये आज हम लोग चैप्टर समझेंगे। आपको पता है कि जब कभी भी court of session death sentence देती है तो उसका एग्जीक्यूशन then and there नहीं किया जा सकता है जब तक उसको हाई कोर्ट क्या ना कर दे, कंफर्मेशन ना कर दे या कोई और सेंटेंस में उसकी तब्दीली ना कर दे। आइए सबसे पहले महत्वपूर्ण सेक्शंस को हम जान लेते हैं जिनको हमें डिस्कस करना है। ये है आपके सामने सेक्शन 366 से लेकर के 371 तक जनरली हमें ये चैप्टर मिलेगा। 366 क्या कहता है? Sentence of death sentence to be submitted by the court of session for confirmation. तो कंफर्मेशन के लिए किसके सामने करेगा? हाई कोर्ट के समक्ष करेगा। 367 क्या कहता है? अब इन सारे सेक्शंस को डिटेल में भी पढ़ेंगे। 367 क्या कहता है? Power to direct further inquiry to be made और एडिशनल एविडेंस टू बी टेकन। जब आप हाई कोर्ट को सबमिट करते हैं और अगर हाई कोर्ट को ऐसा लगता है कि इसको फर्दर इंक्वायरी किसी पॉइंट पे करवा लेनी चाहिए या कोई एडिशनल एविडेंस लेना चाहिए तो वो ले सकता है। 368 power of high court to confirm sentence और एनुअल कन्विक्शन। तो इन सब के बाद अगर हाई कोर्ट को लगता है कि जो सेंटेंस कोर्ट ऑफ सेशन ने दिया है उसको कंफर्म कर देना चाहिए या फिर उसको हटा देना चाहिए, अनुल कर देना चाहिए, तो इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन अडॉप्ट कर सकता है। 369 कंफर्मेशन और new sentence to be signed by the two जजेस। ऊपर जो बात कंफर्मेशन किया गया या कोई एनुअल किया गया या कोई नया सेंटेंस दिया गया वो कम से कम दो जजेस के द्वारा साइन किया जाना चाहिए। 370 अगर जो दो जजेस हैं, आपको पता है ये इवन नंबर है, अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ जाता है तब क्या होगा, ये इस पे कैसे बिंदु का निस्तारण होगा, ये 370 में भी आपको समझाऊंगा। 371 procedure in cases submitted to the high court for the confirmation, उस पर क्या प्रोसीजर होगा, मान लीजिए कंफर्मेशन करता है then after what, तो ये सब कुछ आपको 371 में समझने को मिलेगा। आइए आप सबसे पहले देखते हैं इन सेक्शंस के बारे में कि ये सेक्शंस क्या कहते हैं। 366 क्या कहता है? Sentence of, sentence of death to be submitted by the court of session for confirmation. तो proceeding shall be submitted to the high court, sentence shall not be executed unless the confirmation. तो ऐसा नहीं कि आपने फांसी की सज़ा दे दिया और बिना कंफर्मेशन के आप फांसी पे लटका देंगे। जितने दिन हाई कोर्ट कंफर्मेशन के लिए लेगी तब तक वो सज़ा आप एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। Next point is court passing the sentence shall not be committed any, uh, shall be, shall be, uh, shall committed The convicted person to the jail custody, उसे कहाँ भेजेगी? जेल में भेज दिया जाएगा। एग्जीक्यूट कर नहीं सकते हैं, इसलिए उसको हम कहाँ रखेंगे? जेल कस्टडी में रखेंगे। 367 क्या कहता है? 367 कहता है कि फर्दर इंक्वायरी और एडिशनल इंक्वायरी जैसा भी अगर कोर्ट उचित समझे तो या तो खुद ले सकता है या फिर कोर्ट ऑफ सेशन को, ये दोनों बातें ध्यान रखिएगा, फर्दर इंक्वायरी या एडिशनल एविडेंस हाई कोर्ट या तो इटसेल्फ करेगा कि हाँ हाँ लाओ मैं ही एविडेंस लूंगा, मैं ही, आ, कोई इंक्वायरी कराऊंगा, या फिर कोर्ट ऑफ सेशन को, इतना काम है मेरे पास मैं नहीं करवा सकता, कोर्ट ऑफ सेशन को दे दिया, वो करे भाई साहब। तो जैसा भी डायरेक्शन दे उसको करना पड़ेगा, ठीक है। एक बात और, इस केस की प्रोसीडिंग में चाहे तो जो कन्विक्टेड पर्सन है उसकी जो अपीयरेंस है कोर्ट में उससे उसको डिस्पेंस कर सकता है, छूट दे सकता है कि चलो तुम्हें कोर्ट वोर्ट आने की जरूरत नहीं है, हम लोग अपना आप सारा काम कर लेंगे। 368 क्या कहता है? 368 कहता है कंफर्म सेंटेंस और अन्यूल कन्विक्शन, पढ़ाया था, याद कर लीजिए। क्या कहता है? हाई कोर्ट जब 366 में उसके पास फाइल आती है तो क्या क्या कर सकता है? पहला काम तो कंफर्म कर सकता है, दूसरा काम कोई और ऑर्डर दे सकता है, लाइफ इंप्रिजनमेंट दे सकता है जो समवर्ती हो किसी भी लॉ के तहत। दूसरी बात, annul the conviction and convict the accused for any other offence, by death sentence हटा करके किसी और ऑफेंस के लिए, मान फर्ज कीजिए जो कहानी बनी प्रोसिक्यूशन की तरफ से उसमें डकैती, मर्डर सब कुछ इन्वॉल्व था, तो लगता है मर्डर नहीं किया, डकैती किया, सिर्फ वो भी लो लेवल डकैती किया, तो उसमें कोई और सेंटेंस पास कर सकता है जो भी कोर्ट ऑफ सेशन कर सकता था एट that time, या फिर ऑर्डर एंड न्यू ट्रायल कर सकता है न्यू चार्जेस फ्रेम करके कि भाई देखो कोर्ट ऑफ सेशन ने गलती किया था चार्जेस फ्रेम करने में, ये इन चार्जेस के तहत फिर से कोर्ट ऑफ सेशन क्या करे, एक न्यू ट्रायल करे वहां पे। लास्ट पॉइंट, या तो एक्विट कर सकता है, ठीक है, और जब कभी भी एक्विट करेगा रीजन वगैरह रिकॉर्डिंग करता है, ठीक। यहाँ पे क्या लिखता है, provided that no order of confirmation shall be made in this section until the period of allowing for preferring an appeal has expired. अगर अपील उसने दायर कर दिया, किसने, कन्विक्टेड पर्सन ने जिसको सजा हुई है, तो उसकी अपील पहले डिस्पोज की जाएगी, कंफर्मेशन वाली चीजें फिर बाद में आएंगी, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। 369, कंफर्मेशन और new sentence to be signed by the two जजेस, एटलीस्ट दो जजेस के द्वारा, मतलब जो बेंच फॉर्म होगी यहाँ पर टू या दो से ज़्यादा की फॉर्म होगी, यहाँ देख लीजिए टू और मोर जजेस लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट is procedure. अगर मान लीजिए दो हैं, ओपिनियन है, यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि क्या हो सकता है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ सकता है, तो ऐसे में प्रोसीजर टू नाइंटी, थ्री नाइंटी टू के तहत फॉलो किया जाएगा। 392 क्या कहता है मैं आपको बता दूं और दिखा भी दूं। 392 ये कहता है कि अगर डिफरेंस होता है तो वो एक थर्ड जजेस को इनकी ओपिनियन के साथ फाइल भेजी जाती, उस पर उसका जो निर्णय आता है वो क्या होता है, फाइनल माना जाता है। और अगर सिचुएशन ऐसी है कि अगर मामला अपील का है खास तौर पर, तो जो दो जजेस की बेंच बनी थी उनमें से किसी एक जज की ये ओपिनियन है कि लार्जर बेंच को ये मामला दिया जाए, या फिर जो थर्ड जज के सामने आप रख रहे हैं अनदर जज के सामने, उसकी ये ओपिनियन है कि लार्जर बेंच होनी चाहिए या रीहर्ड होना चाहिए, तो फिर लार्जर बेंच के द्वारा, मतलब दो से ज़्यादा बेंच, अ, जजेस के द्वारा ये क्या सुना जाएगा। अगर तीन लोगों के, दो लोगों की बेंच है तो उस पर तीन हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इनके द्वारा सुना जाना चाहिए, तो वो प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा। तो आपने एक बात समझा कि अगर थर्ड पर्सन एक ओपिनियन दे सकता है तो गुड, उसको मान लेंगे, किसी एक के फेवर में तो देगा ही, लटकाओ या ना लटकाओ, हैंग करो या ना हैंग करो, या फिर अगर उसकी ओपिनियन है किसी अन्य बेंच के द्वारा, इसको लार्जर बेंच के द्वारा सुनना है तो उसके पास भेजा जाएगा। अब वापस चलते हैं हम अपने सेक्शन पर 370 पर। यहाँ तक बात समझ में आ गई, ओपिनियन डिफरेंसेस हैं तो। अब बात करते हैं हम अपना 371 के बारे में। अगर कंफर्मेशन कर दिया हाई कोर्ट ने या कोई सेंटेंस में तब्दीली कर दिया, फलाना ढिमका, मतलब इसने अपना काम कर दिया, what after that, तो विदाउट एनी डिले जो भी ऑर्डर ऑफ कंफर्मेशन है या जो भी नया ऑर्डर उसने किया है हाई कोर्ट ने, उसकी एक कॉपी किसको भेजी जाएगी under the seal of high court, court of session को, ताकि आगे की कार्रवाई वो वहाँ पर कर सके। इतनी बात समझ में आई? होप सो इतना आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब एक बात और जानिए, एक बात और जानिए, क्या जानिए कि भाई जो आपके इंपॉर्टेंट सेक्शन वाली स्लाइड है इसमें आपको कुछ क्वेश्चंस दिखाते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है जुडिशरी एंड एपीओ में। जैसे ये क्वेश्चन है, which section, क्या लिखता है, which section of the criminal procedure code 1973 provides the confirmation by the high court. सबको पता है 377, इसमें, अ, 366 कौन सी बड़ी बात है। अब देखिए कब कब पूछा, यूजीएस 2016, 2015 है ना, हरियाणा में पूछा, हिमा क्या कहते हैं हिमाचल में पूछा, हरियाणा में भी पूछा है, दिल्ली में भी पूछा है, एमपी में भी पूछा है, हिमाचल प्रदेश में पूछा, उत्तराखंड में पूछा, एमपी एपीओ में भी पूछा, छत्तीसगढ़ एडीपीओ में पूछा। कौन सा टफ क्वेश्चन है, क्या सेक्शन नहीं याद है? तो ये तो भैया आपको सुबह शाम अगरबत्ती जलानी पड़ेगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और देखते हैं। <clears throat> ये दिल्ली पर एपीपीएम आया, यूजीएस में आया, क्या है? जब भी कोई सबमिशन होता है डेथ सेंटेंस का कंफर्मेशन के लिए हाई कोर्ट के, तो उसे मिनिमम कितने जजेस चाहिए होते हैं? आपको पता है दो चाहिए होते हैं, आंसर है दो। कोई टफ लगा आपको? नहीं। जब टफ नहीं लग रहा है तो फिर दिक्कत किस बात की है? तो इससे ये तो कंफर्म हो गया कि भाई क्वेश्चंस जो हैं वो टफ नहीं आ रहे हैं, केवल और केवल क्या चीज़ें हो रही हैं टफ, आपकी पढ़ाई ना हो पाना ही एक टफ कार्य है यहाँ पर। तो चलिए यहाँ तक चीज़ें रखते हैं। All the best and keep studying. Good day everyone.